आपकोมिई चाहि के chip Oke हाँलो काईज प्यूडे तीज बड़ेस तो जाजी कम बात करेंगे मावल स्टूडियो फेसुट फल की अपकामिंग मुवीज के बारे में कौंसी मुवी ,कौंसी इयर को और कौंसी डैट्ग को रिलीज हो रही है देन उसी के साथ बात करेंगे एक डेले मूवी के बारे में जो कि Kevin Feige ने डेले कर दी थी, उसी के साथ बात करेंगे Marvel Phase 4 की और नई मूवी के बारे में, तो चली स्टार्ट करते इस वीडियो, तो फाइनली बात करते हैं कि इस साल 2019 में हमें देखने को मिली मूवी Captain Marvel, Avenger Endgame और Spider-Man Far From Home, उसी के साथ 2020 में देखने को मिलेगी, एक मही को Black Widow, जो कि Avenger Endgame में हमें काफी ज़्याता सदमा पहुचाता, तो फाइनली Black Widow की Solo Movie आरी, जो कि एक मही को रिलीज होगी, उसी के साथ फिर पूरे साल में हमें सिफ दो मूवी देखने को मिलेगी, पर अगली जो फिर साल 2021 में प्लैक पेंथर देखने को मिलेगी, उसका सेगेंड पार्ट यानिक स्विकल, और उसी के साथ यह मूवी रिलीज हो रही है बारफ फरवरी को, फिर उसके बाद हमें देखने को मिलेगी साथ मही को Dr. Strain 2 2021 में, फिर फाइनली लाश्ट येर में हमें देखने को मिलेगी 5 नॉवंबर 2021 में, शौंग ची, तो ये 3 मूवी हमें देखने को मिलेगी 2021 में, उसी के साथ साल 2022, फरवरी 18, तो इस डेट को Captain Marvel 2 रिलीज होगी, पर इसमें अंटाइटल में दे रखाए, यानि कोई अभी तक नाम कंफर्म नहीं है, पर 100% Captain Marvel 2 रिलीज होगी, इस ड नहीं होगी, पर मैं आपको बता दूँ, Marvel 2 रिलीज होगी, तो केविन फाइगी ने प्रॉमिस कर रहा था, कि वो सिर्फ 6 मूवी को ही लांच करेंगे, सुरवाती फेस की 4 की मूवी को, तो देखते के इन फीचर और कौन सी मूवी आती है, पर जो जो लेश्ट मैं आपको बताईए, ये कंफरम है, बिल्कुल, और इसी डिट को ये मूवी रिलीज होगी, बस इन एयर में ये आगे पीचे हो सकती है, पर इस एयर में ये मूवी कंफरम है, तो कैसा लगा अपडेट, कैसा लगा वीडियो, अगर आप ये वीडियो यूटूब पे देख रहे हैं, पर और कुछ मत मानना, बाबाई, जारूँ